ओम शांति। रुहानी खातिरी में आपका स्वागत है। संगम युग पर हम बच्चे विश्व को परिवर्तन करने की सेवा कर रहे हैं अथवा कर्तव्य कर रहे हैं, और इस कर्तव्य के लिए हमें तैयार करने वाला शिव बाबा है। तो शिव बाबा कहते हैं कि इस पूरी प्रकृति को बदलने के लिए, इस पूरे विश्व को बदलने के लिए सबसे बड़ी जो साधना है वह है अपने आत्मिक स्वरूप का अभ्यास। जितना हम अपने आत्मिक स्वरूप में स्थित होते जाएंगे तो यह परिवर्तन स्वतः होता जाएगा। तो आज बाबा ने कहा, किसी भी स्थान के वायुमंडल को पावरफुल बनाने के लिए अपने अव्यक्त स्वरूप की साधना चाहिए। इसका बार बार अटेंशन रहे। जिस बात की साधना की जाती है उसी बात का ध्यान रहता है। अगर एक टांग पर खड़े होने की साधना है तो बार बार वही अटेंशन रहेगा। तो यह साधना अर्थात बार बार अटेंशन की तपस्या। हमें तपस्या करनी है, साधना करनी है, कौन सी? अटेंशन की। बाबा कहते हैं अव्यक्त रूप की साधना और उसमें भी अटेंशन। हमें बार बार इस स्थिति का अभ्यास करना है, क्योंकि देह में रहते रहते हमें देहभान का अभ्यास हो चुका है। अब बाबा कहते हैं उसे छोड़ देही अभिमानी, आत्म अभिमानी, अव्यक्त रूप, उस रूप की हमें साधना करनी है। और उसी अटेंशन से ही बाबा कहते हैं कि यह परिवर्तन होगा। जैसे बाबा ने उदाहरण दिया कि जो भी व्यक्ति जिस प्रकार की तपस्या करता है, जैसे एक टांग पे खड़े होना है तो बुद्धि बार बार उसी ओर जाएगी, हमारा ध्यान बार बार उसी ओर जाएगा। इसलिए जब हमारी तपस्या आत्मिक स्वरूप की होगी तो हमारा अटेंशन भी उस ओर जाएगा और इसी अटेंशन से हम संपूर्ण।